इसी बोलते बोलते मेरे दिमांग सटा गया तहां मुझे लेगा अगर दाइन सही में चिवाल है तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के जागडा में यतना कड़ोरू रूपिया का मुझाईल उसको पर रखे के का जब वहता सोगो डाइने पहाव कर दिना पाश्या अजागर प बाली सीना नापो तो दोडाव हो इस फालतू फालतू के बात में हमारा समाज दिमांग लगा रहा है आपको हफाज़त से रहना है सोने टाइंग दुआ पढ़िए नमाज में मस्जिदों को कसरत से भरें ये मेरा काम है और उसकी ली भी वक्त मिलता है बहुत है लबोरे नमाज पढ़ेगा टाइम ना पोचिला टाइम हो दूसरा उगाली देवेला चार घंटा हो अखाना रहे है और नमाज पढ़ेगा टाइम ना दूसरे के सिकाईक बत्याइब अभी ठाम है जरा हम बत्याइदे पुर्चि अरे पांच से दस मिनट का वक्त होता है नमाज के एक मिनट अगर हवा बंद हो जाए तो दुनिया का कितना इंसान फणा हो जाए तो कम से कम अल्ला जो एतना कीमती चीज फिरी में दे रहा है जो हवा है अक्सिजन है जो हजारों रूपिय घंटा नफसी हों में मिलता है वो आपको फिरी में दे रहा है उसका कीमत कम से कम पांच बत नमाज पढ़के तो अदा कर देंगे तब समझेंगे कि हमी मनदार को है जो अल्ला दे रहा है उसका भी कुछ कर जो आप अब आप इसमीं कर रहा है तो यह स हमको सोचने की बात है और आप लोग ऐसी जम्मे रहिए हम लोग गया में भी जा रहे हैं जहां मोका मिलता वहां धबना अस्तर पर जा रहे हैं और एक बात मान लिजिए कि हम कोई नेता हुता नहीं है मिला जो लाए इंसान है और आप लोग की दुआ की जरूरत है वह आप लोग भी हमारे दुआ कीजिए कि हम लोग कौम के खिद्मत के लिए और आगे बढ़ते रहें खुदा हाफिस असलाम होगा